नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुक्ता दीक्षित एस्ट्रोलॉजर। आज हम बात करेंगे कि दो तारीख यानी कि शुक्रवार का मार्केट कैसा रह सकता है। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आज के मार्केट के लिए मैंने आप लोगों से कहा था कि मार्केट में नेगेटिव हमको देखने को मिल सकता है और थोड़ा बहुत सुधार की संभावना बन सकती है। तो जी हाँ दोस्तों, यह astrology की गणनाएँ ही रहती हैं जो आपको सही और सत्य पहले ही इंगित कर देती हैं। तो जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपने देखा कि आज मार्केट में जो है कुछ स्थिति समझ में नहीं आ रही थी कि आगे क्या हो सकता है, और अंत में जाकर के जो मार्केट देखा गया तो जो है पूरा मार्केट डाउन ही समझ में आया। तो इस प्रकार से astrology की गणना के आधार पर एक अनुमानिक अंदाज जो निकाला जाता है वह बड़ा सही और सटीक साबित होता है। इसका अनुभव और ज्ञान जो है आप लोग स्वयं भी देखते हैं और इतने वर्षों से लगातार वीडियो बन रहे हैं। और अब हम देखेंगे कि कल का मार्केट कैसा रह सकता है। बहुत से लोगों ने मैसेज किए थे, आप सभी को धन्यवाद, और कि आपने सही कहा था कि कल देखते हैं सही कितना गलत कितना होता है, तो डाउन ही मार्केट रहा। तो जी हाँ दोस्तों, जैसा अब आप जानते ही हैं कि हमारे कार्यालय से जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न, वास्तु के साथ साथ share market के astrology में आप गोल्ड है, सिल्वर है, Nifty, Nifty bank, crude oil का दैनिक, वीकली और मंथली प्रेडिक्शन प्राप्त कर सकते हैं। इसमें आप टाइम फ्रेम भी जान सकते हैं और मार्केट के क्या लेवल बन सकते हैं वह भी आप astrology के बेस पर जान सकते हैं। तो <clears throat> और जैसे मैंने आप लोगों से कहा था कि मकर राशि में बुध का प्रवेश हो रहा है, इसको भी हमें ध्यान रखना है। मंगल उत्तराषाढ़ नक्षत्र में जा रहा है, इसको भी हमें ध्यान रखना है। तो जी हाँ दोस्तों, जब ग्रहों का परिवर्तन होता है तभी मार्केट में बहुत ज़बरदस्त हलचल हमको देखने को मिलती है। और अब हम देखेंगे कि अब कल क्या होने वाला है। तो आगे देखते हैं। सबसे पहले तो कल का पंचांग हम देखेंगे। तो देखते हैं तो दो फरवरी 2024 शुक्रवार का दिन रहेगा। कल रहेगा स्वाति नक्षत्र। जी हाँ दोस्तों, स्वाति नक्षत्र जो होता है राहु का नक्षत्र होता है और कल तुला राशि का प्रभाव पूरे दिन रहेगा। यदि हम स्वाति नक्षत्र का कल भेद देखेंगे तो भेद में जो है आपके ज्येष्ठा नक्षत्र पर भेद होगा, रोहिणी पर होगा और शतभिषा नक्षत्र पर भेद होगा। तो अब इन भेद के क्या प्रभाव से, क्या जो है ग्रह योग से कल का भविष्य क्या समझ में आ रहा है वह आप लोगों को बतलाऊंगी। यदि हम राशि की गणना करते हैं तो तुला यानी कि शुक्र की राशि पर चंद्र हैं और चंद्र के सामने गुरु और हर्षल का योग जो है आमने सामने समसप्तक योग में बना हुआ है। और लग्न देखते हैं तो कुंभ लग्न ही बन रही है, सुबह आपके सवा नौ बजे की, और मंगल शुक्र लाभ में बैठे हुए हैं। तो जी हाँ दोस्तों, और बुध जो है धनु राशि को छोड़ के मकर राशि में जा चुके हैं। मकर राशि जो होती है जो है जल जल की राशि होती है। और इसके साथ जो है अब देखा जाएगा कि कल का मार्केट क्या कह सकता है, लेकिन सबसे पहले हम राशिफल देखेंगे कि क्या आपका राशिफल रह सकता है। तो जी हाँ दोस्तों, मेष राशि वालों के लिए यदि हम कल देखते हैं राशिफल, तो मेष राशि वालों के लिए लाभ का योग है, काम करके आप कल भी लाभ ले सकते हैं। वृषभ राशि वालों के लिए हानि का योग बन रहा है, सोच विचार के काम करें। इसके साथ यदि मिथुन राशि वालों के लिए लाभ का योग बना हुआ है, कर्क राशि वालों के लिए लाभ का योग है, सिंह राशि वालों के लिए जो है लाभ का योग बना हुआ है। इसके साथ यदि जो है आपकी कन्या राशि वालों के लिए लाभ का योग है, तुला राशि वालों के लिए जो है हानि का योग बन रहा है, वृश्चिक राशि वालों के लिए भी हानि का योग बना हुआ है, धनु राशि वालों के लिए पूर्ण लाभ का योग बना हुआ है, मकर राशि वालों के लिए लाभ का योग बना हुआ है। इसके साथ कुंभ राशि वालों के लिए लाभ का योग बना है और आपकी मीन राशि वालों के लिए मिश्रित योग बना है। यदि प्रॉफिट मिलता तो आप बाहर हो सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, यह राशिफल आप अपनी जन्म नाम की राशि, चालू नाम की राशि से देख सकते हैं और सूक्ष्म प्रिडिक्शन आपको अपनी जन्म पत्रिका से करवाना चाहिए। यह राशिफल जो है अस्सी परसेंट सही निकलते हैं, बाकी सूक्ष्म प्रिडिक्शन आप जन्म पत्रिका से करवा सकते हैं। तो कल का राशिफल यह था जो मैंने आप लोगों को बतलाया। यह भी बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। यदि हमारे ग्रह हमारे फेवर में नहीं रहते हैं तो निश्चय ही हम लाभ करते हुए भी स्वयं अपनी हानि कर बैठते हैं। ऐसा बहुत लोगों के साथ होता है, सभी के साथ होता है। और जैसा कि आज का टाइम फ्रेम भी जो दिया गया था उसमें भी जो है डाउन के संकेत ही किए गए थे, तो बिल्कुल ही आपका मार्केट जो हमको कुछ अप के बाद डाउन ही देखने को मिला। अब आगे देखते हैं कि कल की ग्रह स्थितियाँ क्या बना रहे हैं। तो जी हाँ दोस्तों, क्योंकि नक्षत्र और राशि का परिवर्तन हो गया है मंगल और बुध का, तो इनका प्रभाव कुछ दिन हमको विशेष देखने को मिल सकता है। अब कल की ग्रह गणना यदि हम देखते हैं तो कल की ग्रह गणना के आधार पर जैसा कि आज आपका जो मार्केट बंद हुआ था और सारे ग्रहों की गणना देख करके एक अनुमान लगाते हैं, तो कल के मार्केट में हमें कुछ जो है डाउन के बाद थोड़ा बहुत सुधार की संभावना देखने को मिल सकती है, क्योंकि ग्रह योग इस टाइप के जो है बन रहे हैं। अब देखते हैं कि जो है आपका कल क्या पॉइंट बन सकते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, जो आपका मार्केट बंद हुआ था इक्कीस हज़ार छः सौ संतानवे पे बंद हुआ था, तो इसी की एक जो अनुमानित गणना निकाली जाती है उसके आधार पर यदि मार्केट में अपसाइड के योग बनते हैं या कल का रजिस्टेंस अपन देख सकते हैं तो इक्कीस हज़ार सात सौ सोलह और इक्कीस हज़ार सात सौ सत्तर के आसपास देखा जा सकता है या इससे इसके आसपास देखा जा सकता है।
और यदि सपोर्ट लेवल देखा जाएगा कल का तो इक्कीस हज़ार पाँच सौ छियानबे, इक्कीस हज़ार पाँच सौ साठ रह सकता है। इस प्रकार से दो लेवल मैंने आपको कहे हैं। और Bank Nifty के लिए यदि हम बात करते हैं तो जो बंद हुआ था आपका छियालीस हज़ार एक सौ अट्ठासी पे बंद हुआ था, तो यदि हाई देखा जाता है तो छियालीस हज़ार तीन सौ आठ और छियालीस हज़ार पाँच सौ तक का इसमें जो है रेंज देखा जा सकता है। सपोर्ट यदि हम देखते हैं तो छियालीस हज़ार अस्सी और आपका पैंतालीस हज़ार नौ सौ दस के आसपास देखने को हमको मिल सकता है। लेकिन दोस्तों यह यही बात कहूँगी मैं कि मार्केट के क्या खुलता है क्या नहीं खुलता है इसको कोई भी नहीं जान सकता है। जब ओपन होता है और सवा नौ बजे जो गणना करके जो लेवल्स निकाले जाते हैं वह बड़े सही और सटीक साबित होते हैं। तो अब हम देखेंगे कि किस प्रकार से जो है कल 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 का मार्केट के लिए मैंने आप लोगों को जानकारी दी है। और जो लोग भी कार्यालय से जानकारियाँ लेना चाहते हैं तो वह कार्यालय के नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। तो जो कार्यालय का नंबर दिया रहता है उसी पे आप संपर्क कर सकते हैं। वीडियो जानकारी अच्छी लगे तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए। देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।